हेलो फ्रेंड्स, तो आज बेसिकली हम लोग इस शॉट को यहाँ पर ट्रैक करने जा रहे हैं और साथ में यहाँ पे हम लोग यहाँ पे देखेंगे just like a line up control की किस तरीके से हम लोग यहाँ पे lineup control का यूज करके, ये जो आपने यहाँ पे देखा होगा जस्ट यहाँ पे लिखा हुआ है यहाँ पे lineup controls को यूज करके और सिंपल हम लोग यहाँ पे सीन को ओरिएंट करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो आज यहाँ पे हम इस शॉट को परफेक्ट तरीके से ट्रैक करेंगे, फिर इसको माया में लेके जाएंगे और जो मेन जो lineup control है उसको कैसे इसमें यूज किया जाता है सीन को ओरिएंट करने के लिए, ऑल this things यहाँ पे इसको हम लोग यहाँ पे देखने जा रहे हैं, ठीक है। तो चलते स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। तो चलते हैं यहाँ पे स्टार्ट करते हैं इसको। तो सबसे पहले हम इस शॉट को यहाँ पे ट्रैक कर ले रहे हैं यहाँ पे। नाउ इस शॉट को ट्रैक करने के लिए आपको ये देखना पड़ेगा क्योंकि बहुत मतलब ज़्यादा आपको इस तरीके जस्ट लाइक के पास से बिल्कुल जूम आउट होता हुआ दिखाई पड़ रहा है ना एग्जैक्ट यहाँ पे, तो कौन कौन से पॉइंट्स हम ट्रैक कर सकते हैं इजीली यहाँ पे। चलते स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। सबसे पहले हम यहाँ पे जो पॉइंट्स है आपको रूफ है दिखाई पड़ रही है, पॉइंट्स सब यहाँ पर ट्रैक करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे। चलते देखते हैं किस तरीके से हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। Now simple से कंट्रोल के साथ क्लिक किया, जस्ट इस पॉइंट पर क्लिक कर दिया। स्टार्टिंग में जस्ट इस पॉइंट्स को जो आपके पास ये जो एरिया आपके पास है just like a pattern area, इस तरह इसको बढ़ा लिया और जस्ट लाइक इस ये जो आपका टोटल ये पैटर्न एरिया और जस्ट लाइक ये पैटर्न जो आपके पास रीजन है इसको यहाँ पे बढ़ा लिया। नाउ इसको यहाँ पे ट्रैक करते हैं स्टार्टिंग्स में। Now simple है just like click on track. Now इसको जस्ट लाइक लिटिल बिट यहाँ पे फास्ट ही रहने दे रहे हैं। Now click कर दिया। Now stop. क्योंकि ये जूम आउट हो रहा है एग्जैक्ट यहाँ पे, तो आपको इसको ध्यान रखना पड़ेगा यहाँ पे कि ये जो आपके पास एरिया जो आपके पास बोथ एरियाज है इनको जस्ट लाइक आपको टेम्प्रेरी थोड़ा साथ में एडजस्ट करते रहना होगा, ठीक है। नहीं तो जब ये जूम आउट होगा तो हो सकता है कि ये एरिया बहुत बड़ा हो जाए तो उतना सिस्टम हैंग होगा यहाँ पे, इसलिए ठीक है। नाउ इसको वापस then just like a track. Now stop. यहाँ पे इसको आप देखते रहेंगे बेसिकली इस तरीके से सेम चीज़, ठीक है। तो कहीं पे कुछ डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। सिंपल सा जस्ट परफेक्ट तरीके इसको ट्रैक करने की कोशिश करेंगे यहाँ पे। तो ये ऑलरेडी ये सारे जो टेक्निक्स है वो हम एक्सप्लेन कर चुके हैं यहाँ पे कि किस तरीके से हम इस शॉट को कंप्लीट ट्रैक कर सकते हैं। ना फिर स्टार्टिंग्स में आ गए एग्जैक्ट। ना हम एंड पे है अभी यहाँ पे, तो जस्ट हम यहाँ पे सेकंड पॉइंट्स को ट्रैक कर दे रहे हैं, ठीक है। आप ये जरूर ध्यान रखिए सिटी आपका स्टार्टिंग में या एंड पे है यहाँ पे, ठीक है। तो आप जिधर से भी ट्रैक करना चाहें उधर जैसे आप ट्रैक कर सकते हैं। Now simple सा कंट्रोल के साथ क्लिक किया, सेकंड पॉइंट्स आ गया और ये जो भी पॉइंट्स है हम लोग इसको एज ए पैटर्न ट्रैकर ये यहाँ पे ट्रैक कर रहे हैं, ठीक है। Now stop. Now इस चीज़ को ध्यान रखिएगा यहाँ पे और लास्ट में एक बार चेक कर लीजिएगा पॉइंट्स कहाँ पे है। तो जस्ट ये लगभग पॉइंट्स यहाँ तक आ रहा है, ठीक है। नाउ जैसे इसको यहाँ पे सेंटर टू डी चाहे तो आप चेक कर लें, जब आप पॉइंट्स को ट्रैक करेंगे तो पॉइंट्स आपके सामने रहेगा यहाँ पे, ठीक है। तो जो भी रूप पे पॉइंट्स उनको मैं फटाफट मैं ट्रैक करने के यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ।
नाउ इसके बाद एंड पॉइंट्स यहाँ, ठीक है, इस तरीके से। देन इस तरीके से आप उसका साइज यहाँ पे ध्यान रखिए ज़रूर इस साइज के हिसाब से, क्योंकि जूम इन जूम आउट हो रहा है तो इसको आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। इसका साइज पैटर्न का जो आपके पास साइज है इसको आप एडजस्ट करते हुए चलेंगे यहाँ पे, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा यहाँ, ठीक है। पॉइंट जहाँ तक आपके पास सही हो वहाँ तक आप इसको रखें। इसके बाद एंड पॉइंट्स यहाँ पे, ठीक है। साथ में अगर यहाँ पे चाहे लेटर एनहेंसमेंट यूज करें तो विंडो और जस्ट लाइक यहाँ पे सिंपल इमेज कंट्रोल और जस्ट इसको लेटर रिसाइज कर ले रहे हैं यहाँ पे, reset all, enable colour controls. ना अगर प्रोजेक्ट को यहाँ पे सेव कर ले रहे हैं just like click on save projects और जस्ट लाइक इसका नाम है यहाँ पे roof, R double O F underscore zero one. Save करते रहिएगा प्रोजेक्ट को।
तो यहाँ पे जस्ट हमने इसको लगभग कंट्रोल एस सेव कर लिया यहाँ पे, ठीक है। नाउ इसको यहाँ पे फुल फ्रेम कर दिया और जैसा एक ऑल्ट के साथ क्लिक कर दिया एग्जैक्ट यहाँ पे। तो ये पॉइंट जस्ट हमने यहाँ पे इतने पॉइंट्स यहाँ पे अभी यहाँ पे ट्रैक कर लिए हैं एग्जैक्ट यहाँ पे। एक दो पॉइंट्स और फटाफट ये फ्रंट के जो है उनको मैं और ट्रैक कर लूँ यहाँ पे। तो जस्ट ये पॉइंट्स है जैसे इसके पास में यहाँ पे ऑल्ट के साथ क्लिक कर दिया, कंट्रोल एस कर दिया, सेव कर दिया और इसको यहाँ पे फुल फ्रेम कर दिया, ठीक है। लगभग इतने पॉइंट्स यहाँ पे लगभग अभी हमने यहाँ पे ट्रैक कर लिए हैं। नाउ चलते इसको यहाँ पे हम लोग सॉल्व करने की थोड़ा सा कोशिश करते हैं यहाँ, ठीक है। तो नाउ उसके लिए सिंपल सा यहाँ पे क्लिक करेंगे calc, calc all from scratch. जैसे आप इसमें यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको ये पाथ दिखाई पड़ेगा यहाँ पे। तो लगभग काफ़ी स्मूथ पाथ आपको पाथ यहाँ पे दिखाई पड़ रहा होगा, सिंपल सा। Now just simple use result यहाँ पे ना इसको क्लिक किया तो ये कैमरा सॉल्व होके आ गया और जस्ट लाइक यहाँ पे जो आपके पास ये जो थ्री डी पॉइंट्स उनको यहाँ पे चेक कर लिए तो आपको ये पॉइंट जस्ट लाइक थ्री पॉइंट्स यहाँ पे दिखाई पड़ रहे होंगे, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे। नाउ एक बार इसका जस्ट लाइक यहाँ पे कंट्रोल एस और जस्ट लाइक यहाँ पे एक बार इसका डेविएशन से यहाँ पे चेक कर ले रहा हूँ, ठीक है। तो जस्ट यहाँ पे सिंपल सा कॉन्फ़िगर हॉरिजॉन्टल पैन और जस्ट लाइक यहाँ पे डेविएशन कर्व को यहाँ पे जस्ट सिंपल सा यहाँ पे डेविएशन जो कर्व है उस पर यहाँ पे क्लिक कर दिया, डेविएशन कर्व यहाँ पे लगभग आपको ये यहाँ पे डेविएशन दिखाई पड़ा। नाउ इसको मैं लगभग यहाँ पे डाउन साइड में स्विच कर लूँ इस तरीके से यहाँ पे, तो ये लगभग यहाँ पे डाउन साइड में आ गया, इस तरीके से आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा होगा, ठीक है। तो नाउ लगभग हम लोग यहाँ पे इसका देखें अगर यहाँ पे फुल भी यहाँ पे डिविजन्स यहाँ तक स्टार्टिंग्स में थोड़ा सा हाई है एग्जैक्ट यहाँ पे पॉइंट वन के आसपास और लगभग इन बिटवीन यहाँ पे थोड़ा सा एग्जैक्ट लिटिल बिट हाई थोड़ा सा दिखाई पड़ रहा होगा, ठीक है। तो नाउ अब हम लोग इसको क्या करें, थोड़ा सा और एक बार परफेक्ट करने के लिए सबसे पहले इसके यहाँ पे फोकल लेंथ को कैलकुलेट कर ले और इसके बाद जस्ट लाइक अगर इसमें डिस्टॉर्शन है तो उसको भी हम लोग कैलकुलेट यहाँ पे कर लेते हैं, ठीक है। तो इसको और इनहेंस करने के लिए तो उसके लिए सिंपल यहाँ पे click on window, parameter adjustment, parameter adjustment, click on lens, और लेंस में यहाँ पे जैसे आप जाएंगे क्योंकि एक अननोन शॉट हमारे पास की कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, देन फोकल लेंथ पे क्लिक करेंगे एडजस्ट और यहाँ पे लिखा हुआ डिस्टॉर्शन जो आपके पास डिग्री टू है यहाँ पे, इस पर जस्ट लाइक एडजस्ट पे दोनों पे यहाँ पे क्लिक कर देंगे और जो आपका ये adjustment parameter now simple click on adjust यहाँ पे।
Now deviation लगभग point two nine eight eight के आसपास आ गया है। नाउ जो इसमें यहाँ पर ट्रांसफ़र पैरामीटर्स और ये आपको इस तरीके से दिखाई पड़ रहा है, काफ़ी स्मूथ दिखाई पड़ रहा होगा। देन इसको यहाँ पे सिंपली मिनिमाइज कर दिया और देन यहाँ पे calc calc all from scratch ये आ गया। Now just like use result यहाँ, ठीक है। तो डिवीजन यहाँ पे फिर भी काफ़ी हम लोगों ने यहाँ पे डाउन कर लिया एग्जैक्ट यहाँ पे, ठीक है। नाउ यहाँ तक अब इसको जस्ट लाइक हम प्रोजेक्ट को सेव एज कर ले रहे हैं यहाँ पे, सेव प्रोजेक्ट एज, और जस्ट लाइक इसका नाम है यहाँ पे अंडर स्कोर जीरो टू कर दिया है यहाँ पे सेम इस तरीके से, ठीक है। नाउ जस्ट ओके यहाँ पे, नाउ इस पर क्लिक कर दिया, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे टू को सेव कर दिया। नाउ एक बार यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि कहाँ पे डिवीजन किस तरीके से कैसा है यहाँ पे। तो सिंपल सा लिटिल बिट इस जगह पे डिवीजन लगभग पॉइंट फाइव के आसपास है, जो आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा होगा लगभग यहाँ पे। ये ठीक है, ये डाउन है, डाउन एग्जैक्ट यहाँ ठीक, यहाँ पे भी डाउन ठीक है दो, लगभग यहाँ पे भी डेविएशन ठीक है लगभग। और स्टार्टिंग्स में जो डेविएशन आपका है लगभग वो अभी भी हाई है यहाँ पे काफ़ी एग्जैक्ट यहाँ, ठीक है। तो नाउ थोड़ा सा इसको यहाँ पे हम लोग कुछ एडजस्ट करने की कोशिश करते हैं, आप चेक करते हैं पॉइंट्स कौन कौन से यहाँ पे पॉइंट्स हैं। तो जस्ट सिंपल सा जैसे ये पॉइंट्स यहाँ पे आ गया। तो अब ये इन्हेंसमेंट है एग्जैक्ट यहाँ पे, तो जस्ट जो थ्री डी पॉइंट्स हैं वो जस्ट हमने सिंपल यहाँ पे क्लोज कर दी, जिससे कि हम ये पॉइंट्स पता चले यहाँ पे। उससे बेटर है कि सबसे पहले यहाँ पे लिटिल बिट यहाँ पे कर्व कर्व यहाँ पे इनेबल कर ले रहे डेविएशन कर्व, जिससे कि हम ये पता चले पर पॉइंट्स में इन्फॉर्म जो आपके पास यहाँ पे एरर्स है वो किस किस पॉइंट्स में ज़्यादा है यहाँ पे, ठीक है। Now click on deviations, show deviations curves और ऑल पॉइंट्स यहाँ पे। तो इसको जैसे आपने क्लिक किया था कुछ इस तरीके से यहाँ पे दिखाई पड़ रहा होगा, ठीक है। तो जस्ट एक बार हम यहाँ पे पॉइंट्स बाय पॉइंट्स पता करेंगे यहाँ, ठीक है। Now little bit three point three D point को फिर भी जस्ट हमने यहाँ पे चेक कर लिया, ठीक है। तो नाउ सी आ जाते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे जस्ट हमें केवल फाइन ट्यूनिंग करनी है एग्जैक्ट यहाँ पे। तो सबसे पहले जस्ट यहाँ पे इन बिटवीन आ गई है, जस्ट ऑल्ट के साथ सेलेक्ट किया तो ये पॉइंट्स लगभग आपके पास है। तो अराउंड ये पॉइंट्स आपके पास यहाँ पे कौन सा है, ये पॉइंट्स आपको दिखाई पड़ रहा होगा यहाँ पे। तो जस्ट इसको चेक कर ले रहा हूँ यहाँ पे, ये पॉइंट लगभग यहाँ तक थोड़ा सा सही जा रहा है, इसके बाद लेटर में डिस्टर्बेंस हो रहा है। तो ये डेटा को मैं क्लियर कर रहा हूँ, ध्यान रखिए इस डेटा को मैं यहाँ पे क्लियर करना है यहाँ पे। तो उसके लिए सबसे पहले आप ये चेक कर लीजिएगा यहाँ पे कि ये डायरेक्शन बैकवर्ड ओनली लगा हुआ है। नाउ आप जैसे एक एंड पॉइंट पे क्लिक करेंगे तो कुछ की तो क्लियर हो गई यहाँ पे, लेकिन ऑल जो डेटा क्लियर नहीं हुआ है इस चीज़ को ध्यान रखिएगा यहाँ पे। देन हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे edit delete curves from beginning, जैसे आप क्लिक करेंगे तो बिगिनिंग तक का जो डेटा वो क्लियर हो जाएगा। नाउ सिंपली इसको यहाँ पे क्लिक कर दिया, शॉर्टकट देख लीजिएगा कंट्रोल बी है और एंड के लिए शॉर्टकट यहाँ पे कंट्रोल ई है बेसिकली, ठीक है। नाउ जस्ट सिंपल सा यहाँ तक आ गया। नाउ इसको हम वापस अभी कॉल कैल करेंगे। लाओ इससे पहले एक दो पॉइंट्स और देख ले रहे हैं। तो जस्ट ऑल्ट एक ये पॉइंट्स है यहाँ पे, इसको चेक कर ले रहा हूँ।
तो लगभग यहाँ तक मैं परफेक्ट मान लेता हूँ। नाउ इसको जस्ट लाइक एंड पॉइंट्स, और एंड पॉइंट्स के बाद यहाँ पे जो आपके पास यहाँ पे बिगिनिंग के लिए उसका शॉर्टकट था control B, just control B हमने क्लिक कर दिया तो जो बिगिनिंग का डेटा वो क्लियर हो गया इस तरीके से, ठीक है। Now little bit alt के साथ ये पॉइंट्स जैसे यहाँ पे कोई ये पॉइंट लगभग यहाँ तक सही है। Now and points और यहाँ पे कंट्रोल बी जो बिगनिंग का डेटा वो हमने सब क्लियर कर दिया इस तरीके से, ठीक है। नाउ एक बार इसको यहाँ पर रीसॉल्व करके देखते हैं, then calc, calc all from scratch और जस्ट लाइक वापस यूज रिजल्ट। नाउ यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे तो एरर्स काफ़ी यहाँ पे डाउन हो गए। Now just little bit इसको यहाँ पे व्यू करेंगे इस तरीके से, ठीक है। तो लगभग यहाँ पे अभी अभी कुछ एरर्स अभी यहाँ पे है, इसकी एक दो पॉइंट्स का मतलब कुछ और से यहाँ पे हमें सही करने पड़ेंगे, ठीक है। तो फटाफट आपको इस तरीके से एरर्स को डाउन करने की कोशिश करनी है यहाँ पर, ठीक है। तो जस्ट ये स्टार्टिंग्स पे भी लगभग अभी थोड़ी सी हाई है। नाउ स्टार्टिंग्स में जस्ट इस जगह पे लगभग ये पॉइंट्स यहाँ पे, तो जस्ट फटाफट मैं इनको यहाँ पे क्लियर कर लूँ यहाँ पे इस तरीके से। Then जो थ्री डी पॉइंट को बंद कर दी जिससे कि हम उस पर फोकस कर सकें। ना लगभग इसके बाद हम इसको थोड़ा सा और ट्रैक कर दे रहे हैं यहाँ पे, तो हम ये डाटा क्लियर कर दे रहे हैं यहाँ पे एंड पॉइंट्स और जस्ट कंट्रोल बी और वहाँ पर जस्ट लिटिल बिट इसको यहाँ पे इस तरीके से now track one one point यहाँ पे। अब एक चीज़ ध्यान रखिएगा क्योंकि आपने एंड पॉइंट्स पे क्लिक किया हुआ तो वापस इसको आपको इनेबल करना पड़ेगा एंड पॉइंट्स पे इस तरीके से। Now direction check करिए बैकवर्ड ओनली। Now just एक एक फ्रेम को हम ट्रैक करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे। तो जस्ट मैं यहाँ पे मान लेता हूँ एंड पॉइंट्स यहाँ इस तरीके से, ठीक है। Now further इसी तरीके से आप ऑल पॉइंट्स को यहाँ पे रिफाइनमेंट्स करेंगे। यहाँ पे ये पॉइंट्स जस्ट लाइक यहाँ फुल फ्रेम, तो ये पॉइंट्स लगभग यहाँ पे कहीं आ रहा है, जहाँ इसको जस्ट लाइक चेक कर ले रहा हूँ तो ये लगभग यहाँ तक तो ठीक आ रहा है। नाउ इसके बाद इसको मैं डेटा को क्लियर कर दे रहा हूँ यहाँ पे। Then यहाँ पे जैसे है कि एंड पॉइंट्स कंट्रोल बी, सारा डेटा क्लियर होगा। और वापस इसको यहाँ पर ट्रैक करने के लिए आपने ये जो एंड पॉइंट्स यहाँ पे किया हुआ है इसको जस्ट लाइक वापस आप एंड पॉइंट पे क्लिक करेंगे तो ये वापस की फ्रेम में आ जाता है। ना इसको ट्रैक करेंगे एक एक फ्रेम। Now little bit अब यहाँ पे मैं स्लोअर कर लेता हूँ जिससे कि हम जब ट्रैक करें तो लिटिल बिट स्लोअर चले और मैं उस पर फोकस कर सकूँ यहाँ पे। Now little bit red हो रहा है यहाँ पे, तो मैं मान लेता हूँ जैसे यहीं तक। Now and points आप इस तरीके से, ठीक है। नाउ एक बार यहाँ पे इसको फुल फ्रेम कर दिया और जस्ट लाइक यहाँ पे कैल्क ऑल फ्रॉम स्क्रैच और जस्ट लाइक यूज रिजल्ट इस तरीके से, ठीक है। तो लगभग काफ़ी एरर्स हम लोग यहाँ पे कम कर रहे हैं सेम चीज़, ठीक है। ना आ जाते हैं एग्जैक्ट स्टार्टिंग्स में एरर्स को यहाँ पे, तो इस जगह पे थोड़े से पॉइंट्स को मैं यहाँ पे फुल फ्रेम और जस्ट यहाँ पे लगभग एरर्स यहाँ पे लगभग कितनी है, यहाँ पे स्टार्टिंग्स पे भी थोड़ी सी हाई है, रिमेनिंग एरर्स लगभग यहाँ पे पॉइंट फोर के आसपास एरर्स आ गई यहाँ पे। इवन हम और इसको इन्हेंस कर सकते हैं। तो जस्ट लाइक फ़िलहाल में कंट्रोल एस यहाँ पे हम करते जा रहे हैं और इसके बाद फर्दर आगे जो भी इन्हेंसमेंट करेंगे तो प्रोजेक्ट को जस्ट लाइक सेव प्रोजेक्ट एज कर ले रहा हूँ और जस्ट उसका नाम यहाँ पे की जगह जस्ट लाइक थ्री यहाँ पे इस तरीके से, ठीक है। तो असेंडिंग ऑर्डर में जस्ट लाइक आप उसको सेव करते रहेंगे इस तरीके से, ठीक है। थ्री हो गया। Now startings में ज़रा थोड़ा सा डेटा चेक करना पड़ेगा इस जगह पे, ये एक दो पॉइंट्स हैं यहाँ पे, देन ऑल्ट के साथ ये पॉइंट्स यहाँ पे इसको चेक करता हूँ फटाफट इस तरीके से। Now just like all calc all from scratch use result इस तरीके से यहाँ पे। नाउ अभी भी लिटिल बिट यहाँ पे कुछ हाई एरर्स है यहाँ पे, जैसे ये पॉइंट्स यहाँ पे इस तरीके से, ये पॉइंट सिंपल सा, तो जस्ट हमने इस पॉइंट को सेलेक्ट किया और डिलीट कर दिया यहाँ पे, डिलीट वन पॉइंट्स और ऑल्ट के साथ जो टॉप पॉइंट्स को भी जस्ट हमने सिंपल से यहाँ पे डिलीट कर दिया इस तरीके से एग्जैक्ट यहाँ, ठीक है। नाउ चलते एक बार यहाँ पे calc calc all from scratch, now just like use result इस तरीके से यहाँ पे काफ़ी डाउन सेल्स लगभग हमने यहाँ पे कर लिया, अराउंड लगभग पॉइंट फोर के आसपास एरर्स यहाँ पे कर लिए एग्जैक्ट हम लोगों ने यहाँ, ठीक है। Now just simple सा हम लोग इसको यहाँ पे व्यू और इस तरीके से, तो ये एरर्स यहाँ पे आ रहे हैं लगभग पॉइंट हाँ इस जगह इन बिटवीन लगभग थोड़ा सा एरर्स को और और एडजस्ट कर ले रहे हैं यहाँ पे। तो जस्ट सिंपल सा हमने यहाँ पे इसको कंट्रोल एस, इस रिमेनिंग इसमें इनहेंसमेंट आप करते रहेंगे, वन बाय वन पॉइंट को चेक करेंगे यहाँ पे ये सारी चीज़ें यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा शॉर्ट जैसे इसमें आपके पास यहाँ पे जूम आउट हो रहा है एग्जैक्ट यहाँ पे, तो ये पॉइंट को बहुत परफेक्ट तरीके से आपको ट्रैक करना पड़ेगा। Now little bit इस जगह पे एक दो पॉइंट्स को और यहाँ पे चेक कर ले रहा हूँ, तो कौन पॉइंट्स यहाँ पे ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहा है, तो जस्ट लिटिल बिट ये पॉइंट्स यहाँ पे जो सबसे हाई एरर्स है तो मैं इसको भी यहाँ पे डिलीट कर दे रहा हूँ इस तरीके से, ठीक है। और now little bit एक ये पॉइंट्स, तो जस्ट इस पॉइंट को भी यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया इस तरीके से, ये पॉइंट्स यहाँ पे, तो ये पॉइंट्स लगभग यहाँ तक सही एरर्स। नाउ इसको एंड पॉइंट्स कर दिया और just like a control B इस तरीके से यहाँ, ठीक है। और वापस फुल फ्रेम और जस्ट सिंपल सा यहाँ पे इसको कैल्क इस तरीके से calc calc all from scratch और जस्ट लाइक यूज रिजल्ट इस तरीके से, ठीक है। तो अगर यहाँ पे व्यू करेंगे तो आपने काफ़ी लगभग इसको यहाँ पे डाउन कर लिया एरर लगभग यहाँ पर, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे। तो ये एरर्स लगभग पॉइंट थ्री पॉइंट टू के आसपास आ गई यहाँ पर, ठीक है। ना इसको कंट्रोल एस कर लिया है, ठीक है। नाउ फाइनली जस्ट एक बार और इसको इंक्रीमेंट सेव कर ले रहे, सेव प्रोजेक्ट एच, और जस्ट लाइक लगभग यहाँ पे इसका नाम कर दिया जस्ट लाइक थ्री की जगह हमने फोर एग्जैक्ट यहाँ, ठीक है ना, ओके प्रेस कर लिया, ठीक है। Now little bit थोड़ा सा स्टार्टिंग्स में और इनहेंस कर ले रहा हूँ रिमेनिंग इसी के जैसे थोड़ी सी एरर्स यहाँ पे हाई है बिल्कुल स्टार्टिंग्स में, तो एक दो पॉइंट्स जस्ट यहाँ पे चेक कर ले रहा हूँ, तो जस्ट सिंपल सा एग्जैक्ट इस तरीके से ना व्यू ऑल इस तरीके से लगभग ये पॉइंट्स ऑल्ट इस तरीके से ये पॉइंट्स लगभग एक दो पॉइंट्स और है तो जस्ट उसको इनहेंस कर ले रहा हूँ इस तरीके से, ठीक है। चलते आ जाते हैं, चेक कर लेते हैं, ये point centre to D check है, कुछ पॉइंट्स हम यहाँ पे और ट्रैक कर ले रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आ गए, देन कंट्रोल के साथ क्लिक कर दिया स्टार्टिंग्स में इस तरीके से ना इसको ट्रैक करेंगे, फोकस करेंगे उस पर, ठीक है। तो मैं मान लेता हूँ लगभग इतने पॉइंट्स हम लोगों ने यहाँ पे इसको ट्रैक कर लिए हैं यहाँ पे सारे पॉइंट्स, और जस्ट लाइक व्यू ऑल और जस्ट लाइक है calc calc all from scratch और जस्ट लाइक अब यूज रिजल्ट एग्जैक्ट इस तरीके। तो यहाँ पे आपने एरर्स बहुत लगभग यहाँ पे डाउन कर लिए एग्जैक्ट यहाँ पर, ठीक है। तो नाउ यहाँ तक कंट्रोल एस फाइनली जस्ट इसको हम लोग यहाँ पे सेव कर दे रहे हैं एग्जैक्ट यहाँ, ठीक है। और जस्ट आपके पास ये पॉइंट्स इतने यहाँ पे आपने इसको इस तरीके से ट्रैक कर लिए और ये जस्ट आपके पास यहाँ पे पॉइंट्स आ गए, ठीक है। तो now just like a simple से यहाँ पे हम लोग जस्ट इसको यहाँ पे थ्री डी पॉइंट को चेक कर लिया और ऑल्ट के साथ यहाँ पे क्लिक कर दिया कंट्रोल एस यहाँ पे, ठीक है। तो ये फाइनली जो आपके पास है ये जस्ट हम लोगों ने यहाँ पे शॉर्ट कंप्लीट कर लिया। अब इसके बाद हम लोग यहाँ पे देखेंगे किस तरीके से इसमें हम लोग यहाँ पे इस सीन को ओरिएंट करते हुए द हेल्प ऑफ यहाँ पे lineup controls यहाँ पे। तो आगे हम लोग यहाँ पे देखने जा रहे हैं just like lineup controls यहाँ पे, ठीक है। नाउ हम लोग यहाँ पे लाइनअप के लिए सबसे पहले क्लिक करेंगे जस्ट लाइक यहाँ पे मैनुअल कंट्रोल की जगह just like three D orientation controls में। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको सिंपल सा ये आप देख पा रहे होंगे जस्ट लाइक आपके पास कैमरे का स्मूथ पाथ यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है और जस्ट आपके पास कुछ पॉइंट्स यहाँ पे इस तरीके दिखाई पड़ रहे हैं। तो प्रॉपर तरीके से जस्ट लाइक हम लोग यहाँ पे लाइन अप करके सीन को ओरिएंट करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो उसके लिए जस्ट हम यहाँ पर सिंपल सा एक थ्री डी मॉडल्स यहाँ पे क्रिएट करेंगे। यहाँ पे थ्री डी मॉडल्स क्रिएट और यहाँ पर सिंपल से लिखा होगा प्लेन। वैसे तो प्लेन इसमें जो यहाँ पे है ये एक स्क्रिप्ट है बेसिकली, तो आप चाहे इसको 3DEqualizer की वेबसाइट से इसको यहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हैं, ये एक फ्री स्क्रिप्ट है यहाँ पे, ठीक है। या आपके पास ऑलरेडी यहाँ पे अगर है देन आप उसको यूज करेंगे। सेकंड, अगर आपके पास ये स्क्रिप्ट नहीं है देन आप इसको यहाँ पे माया में इस तरीके से क्रिएट कर लेंगे और इसको सिंपल सा ओबीजे फॉर्मेट में यहाँ पे एक्सपोर्ट कर लेंगे आप, ठीक है।
और वापस हम लोग 3DEqualizer में इंपोर्ट करेंगे और फिर उसके थ्रू भी आप अपने सीन को अलाइन कर सकते हैं या सीन को जस्ट लाइक लाइन अप कर सकते हैं आप, ठीक है। Now simple click on plane, जैसे आपने क्लिक किया प्लेन्स पे तो आप देखेंगे जस्ट एक प्लेन यहाँ पे सिंपल सा है कि मॉडल क्रिएट हो गया एग्जैक्ट यहाँ, ठीक है। नाउ एक बार यहाँ पे देख लेते हैं lineup controls में, तो आपको ये दिखाई पड़ रहा होगा एग्जैक्ट, तो काफ़ी बड़ा आपको प्लेन इस तरीके दिखाई पड़ रहा होगा। नाउ सिंपल से यहाँ पे F6 जो शॉर्टकट्स है यहाँ पे वो आपका 3D का है और जो आपके पास लाइनअप का अभी यहाँ पे SI नहीं है बेसिकली, यहाँ पे चाहें तो आप F5 लगा सकते हैं। तो जस्ट इसके ऊपर हमने यहाँ पर राइट क्लिक किया और यहाँ पे लिखा हुआ है जस्ट लाइक डिफाइन शॉर्टकट्स यहाँ पे, और जस्ट सिंपल एक्वायर शॉर्टकट्स और प्रेस कर दिया यहाँ पे F5 यहाँ पे, ठीक है। F5 आ गया। नाउ इसको यूज शॉर्टकट्स यहाँ पर, ठीक है। नाउ एक बार चेक करके देख लेते हैं यहाँ पे, तो F5 और F6, F6, F5। Now हमने F6 पे क्लिक कर दिया, 3D पे आ गए और जो आपका ये प्लेन है इसको जस्ट ऑल्ट के साथ सेलेक्ट किया और लिटिल बिट यहाँ पे लिखा स्केल, यहाँ पे जस्ट इस पर स्केल क्लिक कर दिया और जस्ट सिंपल इस तरीके स्केल कर लिया। और क्योंकि आपके पास ये प्लेन जस्ट लाइक इधर इस तरीके से आप यहाँ पे जो आपके पास जेड स्केल है उसको यहाँ पे इस तरीके से थोड़ा सा हम लोग इस तरीके से रखेंगे, इस तरीके से एम जी, ठीक है लगभग। नाउ वापस आप यहाँ पे प्रेस कर F5 यहाँ पे, तो आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पे प्लेन दिखाई पड़ रहा होगा एग्जैक्ट यहाँ पे। नाउ आप सबसे पहले चीज़ ये जो आपको ये जस्ट लाइक आपका हॉरिजन दिखाई पड़ रहा है इसको हम एच प्रेस करके हाइड कर दे रहे हैं, ठीक है। नाउ सिंपल सा फ्रेश लाइनअप पे आ गए यहाँ पे। अब लाइनअप आप पैनल में इसको ध्यान रखिएगा और यहाँ पे नॉर्मल जो जूम करने का शॉर्टकट होता है आपके पास जैसा एक राइट माउस है, मिडिल से पैन करते हैं इस तरीके से सेम चीज़ है। लेकिन जो लाइनअप अगर आप सीन को जस्ट लाइक यहाँ पे जस्ट लाइक ओरिएंट करना चाह रहे हैं, लाइनअप करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए सेम चीज़ यहाँ पर शॉर्टकट जो है वो सब शिफ्ट के साथ होते हैं। मीन्स अगर शिफ्ट को होल्ड करेंगे, शिफ्ट को होल्ड करेंगे, अब राइट राइट जो बटन है आपके माउस के उससे जैसा है कि zoom in zoom out, middle है जैसे उससे आप इस तरीके से इसको मूव कर सकते हैं, और जो लेफ्ट है उसे जस्ट आप ऑर्बिट कर सकते हैं इस तरीके से एम ठीक है। तो सिंपल सा आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा होगा एग्जैक्ट किस तरीके से हम यहाँ पे इसको मैनेज करने की कोशिश करें। अब ये आपको बहुत परफेक्ट तरीके से मैनेज करना पड़ेगा एग्जैक्ट। एक चीज़ और यहाँ पे सिंपल सा कि जैसे आपने इसको यहाँ पे सपोज लिटिल बिट इसको शिफ्ट के साथ यहाँ पे चेंजमेंट किया तो आपके पास पॉइंट्स कुछ आपको ग्रीन और जो आपके पास रेड पॉइंट्स मीन 2D और 3D पॉइंट्स में काफ़ी यहाँ पे कुछ चेंजमेंट दिखाई पड़ रहा है यहाँ पे। तो ये बेसिकली क्या करता है, ये इंस्टेंट वैल्यू को कैलकुलेट करता रहता है यहाँ पे कि आप पॉइंट्स एक्चुअली किस तरीके से यहाँ पे प्लेस होंगे, ठीक है। तो उसके लिए बेटर है कि आप कैलकुलेशन ये यहाँ पे हमें इसकी अभी ज़रूरत नहीं है, अदरवाइज आप इससे डिस्टर्ब होंगे क्या हो रहा है यहाँ पे, तो उससे बेटर है कि आप इसको बंद कर सकते हैं इसकी कैलकुलेशंस को। उसके लिए क्लिक करेंगे edit, remove point calculation status यहाँ पे, इस वजह से आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपको पॉइंट्स आपके पास कैलकुलेट होते हुए नहीं दिखाई पड़ेंगे। नाउ अब आप इस प्लेन को चाहें तो ईजिली प्लेस कर सकते हैं। देन जो भी आप लाइनअप का वर्क करेंगे इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, शिफ्ट के साथ ही आप करेंगे, ठीक है। तो प्रॉपर तरीके से मैं जो ये शेप आपको दिखाई पड़े उसी तरीके से हम लोग जस्ट लाइक ग्राउंड का रेफरेंस लेके इस प्लेन को अलाइन करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो जस्ट शिफ्ट को होल्ड करके राइट से जस्ट लाइक आप इसको size just like zoom in zoom out type का जो है, नाउ मिडल से आप इसको मूव कर सकते हैं इस तरीके से।
ठीक है। इस तरीके से आप मैनेज करें, कोई मैं मैनेज कर रहा हूँ यहाँ पे, तो काफ़ी हद तक लगभग यहाँ पे हमने कर लिया सेम चीज़। ना इसको एडजस्ट करने की कोशिश करते रहेंगे आप जब तक बिल्कुल परफेक्ट ना हो यहाँ पे। ना लगभग कुछ हमने इस तरीके से यहाँ पे कर दिया। नाउ अब इसके बाद हमें करना है, इसमें क्या पड़ता है, ये जो पॉइंट्स आपको दिखाई पड़ा इस पॉइंट्स को जस्ट हम लोग इस पर इन इन पॉइंट्स को यहाँ प्रोजेक्ट करेंगे, जो आपको जैसा है कि बेस में जो पॉइंट दिखाई पड़ रहे होंगे ना, तो ऑल्ट एंड शिफ्ट के साथ जस्ट हमने जो कुछ पॉइंट्स यहाँ पे इसको हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लिए जो बेस पे आपको दिखाई पड़ रहे होंगे ये पॉइंट्स, और जस्ट इसको इसी के ऊपर हम प्रोजेक्ट करेंगे यहाँ पे। Now edit और यहाँ पे project points on three D models, जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप दिखा लगभग अराउंड टेन टेन पॉइंट जो है वो यहाँ पे जैसे इसके ऊपर यहाँ पे प्रोजेक्ट हो रहा है यहाँ पे, ठीक है ना। ओके प्रेस करेंगे यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे। देन फाइनली इसको वापस आप यहाँ पे कैल्क करेंगे, कैलकुलेट करेंगे यहाँ पे, देन क्लिक ऑन कैल्क और कैल्क ऑल फ्रॉम स्क्रैच यहाँ पे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो वापस आपको तो कुछ इस तरीके से अब ये कुछ आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा होगा एग्जैक्ट यहाँ, ठीक है। अब आपको कुछ इस तरीके दिखाई पड़ने लगा। Now just simply click on use result पे क्लिक करेंगे इस तरीके से। नाउ वापस इस पर क्लिक करेंगे तो नाउ जैसे आपने यहाँ पे किया हुआ है और ऑल्ट के साथ जैसा इसको डीसेलेक्ट कर देंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे आप लेफ्ट साइड में देखेंगे जो आपके पास कुछ पॉइंट्स थे बेसिकली यहाँ इसीलिए जैसे पॉइंट्स को हमने यहाँ पे ओपन करके रखा, इसमें कुछ में सर्वे डेटा आ गया। नाउ देख रहे हो ये पॉइंट सर्वेड है, ये पॉइंट सर्वे सर्वे सर्वे, तो जैसे लाइक पॉइंट यहाँ पे सर्वे डेटा आ गया इन पे। नाउ जैसे अब अगर यहाँ पे आप थ्री डी पे जाएंगे एग्जैक्ट यहाँ पे, तो आपको यहाँ पे और जिस स्केलिंग को मैं यहाँ पे क्लोज कर दूँ तो आप देखेंगे यहाँ पे ये जो कोई पॉइंट्स हैं वो जस्ट एग्जैक्ट आपका प्लेन पे दिखाई पड़ रहे होंगे ना, एग्जैक्ट सेम चीज़ यहाँ पे। नाउ उसी तरीके रिमेनिंग अभी प्लेन को स्केल करेंगे यहाँ पे, तो नाउ इसके बाद यहाँ पे अब हमें करना क्या होगा, बेसिकली प्लेन को और हम लोग यहाँ पे स्केल कर ले रहे हैं यहाँ पे। देन ऑल्ट के साथ जैसे लाइक क्लिक किया हुआ प्लेन को लगभग, और देन स्केलिंग पे और थोड़ा सा आगे पॉइंट्स, क्योंकि अभी हमें इसकी ज़रूरत है फ्रंट फ्रंट इस तरीके से इस पॉइंट्स को और थोड़ा सा यहाँ पे बढ़ा लिया। नाउ रिमेनिंग एक बार यहाँ पे चेक करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से वो ऑटोमेटिक अगर सीन में परफेक्ट तरीके से सेट होगा तो ऑटोमेटिक वो उसी एंगल्स में रहेगा ना। एक बार आप यहाँ प्ले करके देखेंगे लगभग यहाँ पे तो आपको देख पा रहे हो कि आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पे सीन दिखाई पड़ रहा होगा। नाउ लेटर बट इसको मैंने इधर कर दिया इस तरीके से और आपको इस तरीके से यहाँ पे दिखाई पड़ेंगे, ठीक है। नाउ अगर मैं प्ले करूँगा तो आपको जो प्लेन है वो आपको दिखाई पड़ेगा जैसे जैसे कि छत पे बिल्कुल एग्जैक्ट यहाँ परफेक्ट तरीके से प्लेस है यहाँ। अब ये लाइनअप लिटिल बिट बहुत बेसिकली आप हेल्पफुल होता है यहाँ पर, ठीक है। तो मोस्टली इसमें जो भी वर्क होता है यहाँ पे, ठीक है, वो जैसे कि ज्योमेट्री सीन को जैसे ओरिएंट करने के लाइनअप इसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ, ठीक है, 3DEqualizer में यहाँ पे, ठीक है। तो फिलहाल में हम इसको और परफेक्ट तरीके से इसको लाइनअप यहाँ पे कर सकते हैं एग्जैक्ट यहाँ, लेकिन टेम्परेरी जस्ट अभी हम आपको यहाँ पे समझा रहे हैं किस तरीके से सीन को यहाँ पे लाइनअप करते हैं और उसका बेनिफिट्स यहाँ पे क्या होता है, सेम चीज़, ठीक है, ठीक है, इस तरीके से। तो नाउ आप सिंपल से इसको एडजस्ट करते रहेंगे और बिल्कुल परफेक्ट तरीका आपने यहाँ पे प्लेस कर लिया सेम चीज़। नाउ अगर यहाँ पर सिंपल सा क्लिक कर ले रहे जैसे कि यहाँ पे जियोमेट्री देन स्केलिंग को बंद कर लिया इस तरीके से सेम चीज़, ठीक है।
और यहाँ पे लिखा three D models import OBJ files, now click कर दिया और सिंपल सा जस्ट हमने एक डी ड्राइव्स में जस्ट एक यहाँ पे प्लेन ये मॉडल रखा हुआ है। नाउ ये आ गया, तो आपने जस्ट जस्ट एक ओबीजे इसको भी हम बताएंगे आप किस तरीके से लाएंगे तो एग्जैक्ट बिल्कुल प्लेस हो जाएगा। और जस्ट आपके पास जो आपके पास ये जो प्लेन है, जो ये जो सेकंड वाला जो अभी आप इंपोर्ट करके लेके आए हैं, इसमें राइट साइड में ध्यान रखिएगा तो यहाँ पे जैसा कैलकुलेशन सर्वे समथिंग कुछ लिख के आया हुआ ना, इसको ऑफ कर देंगे इस तरीके से। नाउ अगर आप इसको भी चाहें तो इसको भी जस्ट आप स्केल कर सकते हैं इस तरीके से, ये आपको दिखाई पड़ रहा होगा परफेक्ट इस तरीके से। देन रिमेनिंग आप इस तरीके से यहाँ पे, तो देन सेम एग्जैक्ट बिल्कुल प्लेस हो जाएगा। और जैसे आप F5 प्रेस करेंगे यहाँ पे तो ये आपको जस्ट लाइक जो 3D से जो मॉडल्स है वो भी जस्ट यहाँ बिल्कुल परफेक्ट तरीके से यहाँ पे प्लेस होता हुआ आपको दिखाई पड़ रहा होगा एग्जैक्ट सेम, ठीक है। इसी तरीके से आप यहाँ पे चाहें तो जस्ट इसको यहाँ पे यहाँ पे कोई भी मॉडल टेम्परेरी चेक भी कर सकते हैं एग्जैक्ट। तो सिंपल सा आपको परफेक्ट तरीके से यहाँ पे ये सारे पॉइंट दिखाई पड़ रहे होंगे एग्जैक्ट। यहाँ पे एंगल भी परफेक्ट हो गया एग्जैक्ट। नाउ इसको यहाँ पे जस्ट हम लोग सेव प्रोजेक्ट एच कर दे रहे हैं यहाँ पे। नाउ इसके बाद अगर सपोज यहाँ पे आप इसको इंपोर्ट करना चाह रहे हैं यहाँ पे इन केस यहाँ पे माया में इस सीन को यहाँ पे, तो सिंपल सा हम लोग क्लिक करेंगे यहाँ पे थ्री डी फोर और जस्ट यहाँ पे एक्सपोर्ट प्रोजेक्ट माया, और देन यहाँ पे सिंपल सा हमें यहाँ पे जो भी एक्सपोर्ट है सो मॉडल्स चाहे तो आप लीजिए, अदरवाइज उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। सीएमसी आप माया में जैसे क्रिएट करेंगे तो ऑटोमेटिक क्रिएट हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो मैं यहाँ से कोई मॉडल्स नहीं, और स्टार्टिंग फ्रेम चेक कर लीजिएगा, ठीक है। ये हमारा सीक्वेंस वन से स्टार्ट हो रहा है तो मैंने इसको जस्ट लाइक वन से रखा हुआ है और जस्ट सिंपल सा एक्सपोर्ट पर जैसे आपने यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे उसी में मैं सेव कर दे रहा हूँ फॉर माया, इसको यहाँ पे सेव कर दिया यहाँ पे। नाउ ओके प्रेस कर दिया, ओके प्रेस कर दिया यहाँ। नाउ जस्ट सिंपल इसको यहाँ पे क्लिक कर दिया सेम चीज, ठीक है। नाउ आ गए वापस माया में। नाउ हम लोग यहाँ पे माया में आ गए और जस्ट सिंपल यहाँ पे फाइल और जस्ट लाइक न्यू सीन का एक बार जस्ट अपना फ्रेम रेट यहाँ पे चेक कर लीजिएगा, ठीक है, ट्वेंटी फोर एफ पी एस यहाँ पे, ठीक है। नाउ सिंपल सा जो प्रोजेक्ट अभी आपने जस्ट लाइक जो एक्सपोर्ट किया हुआ था ना, इसको सिंपल से यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और जो माया है उसमें जस्ट सिंपल से यहाँ पे हम लोग ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे, ठीक है। नाउ ये पॉइंट्स आ गए एग्जैक्ट है। नाउ पैनल्स पर्सपेक्टिव और जस्ट लाइक कैमरा व्यू में लगा दिया जो आपका, तो ये आपके पास इस तरीके से यहाँ पे दिखाई पड़ रहे होंगे, ठीक है। तो ये सिंपल से ये आप ग्रीन कलर के आपके लोकेटर्स दिखाई पड़ रहे होंगे जो पॉइंट्स आपने ट्रैक किए हुए, और जस्ट लाइक ये सीन आ गया, ठीक है। नाउ इसमें सिंपल है जस्ट हम एक यहाँ पे ऑब्जेक्ट टेस्ट ऑब्जेक्ट यहाँ पे लगा ले रहे हैं। यहाँ टेम्परेरी आपको जस्ट लाइक ग्रिड दिखाई पड़ रहा है कि परफेक्ट तरीके से अलाइन है यहाँ पे, ठीक है। नाउ सिंपल सा जो ग्रिड है उसको जस्ट टेम्परेरी हमने यहाँ पे ऑफ कर दिया, तो जस्ट ग्रिड को बंद कर दिया यहाँ पे, ठीक है। नाउ चलते कुछ यहाँ पे मॉडल्स इंपोर्ट कर ले रहे हैं यहाँ पे और जस्ट उसको यहाँ पे प्लेस कर दे रहे हैं, ठीक है। तो सिंपल सा क्लिक ऑन फाइल इंपोर्ट, और जस्ट सिंपल सा एक यहाँ पे थ्री डी मॉडल्स हमारे पास यहाँ पे रखा हुआ हल्क मॉडल। ना इसको इंपोर्ट किया हुआ है तो ये सिंपल सा आ गया। जस्ट इसको सेलेक्ट किया हुआ है यहाँ पे वो डब्लू और जस्ट लाइक आप एरो, क्योंकि जस्ट एक ग्रुप है डब्लू प्रेस कर दिया और जस्ट सिंपल से आप इसको हम यहाँ पे स्नैप कर दे रहे हैं एग्जैक्ट यहाँ, ठीक है। तो जस्ट सिंपल वी होल्ड करेंगे और जस्ट सिंपल आप इसको स्नैप कर लेंगे इस तरीके से यहाँ पे। तो ये सिंपल है, जस्ट आपने यहाँ पे इसको यहाँ पे प्लेस कर दिया सेम चीज इस तरीके चल रहा प्रॉपर। उसी तरीके से अगर हम चाहें पे एक मॉडल यहाँ पे भी जस्ट इसको यहाँ पे प्लेस कर लें तो जस्ट कंट्रोल डी डुप्लीकेट कर दिया, वी सिंपल है जस्ट लाइक यहाँ पे स्नैप और जस्ट इस पॉइंट्स में जस्ट लाइक दो मॉडल्स यहाँ पे सिंपल सामने प्लेस कर दिए। तो आपको प्रॉपर तरीके से आप दिखाई पर ना अगर आप देखेंगे एग्जैक्ट यहाँ पे तो बिल्कुल ही परफेक्ट तरीके से प्लेस है। अगर आप इनको यहाँ प्ले करेंगे तो आप देख पाएंगे कि यहाँ पे जो मॉडल्स है वो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से यहाँ पे आपके पास सीन में प्लेस है। इसके बाद आप इसमें रिमेनिंग यहाँ पर लाइटिंग, टेक्सटिंग, रहने और जो ऑब्जेक्ट आप प्लेस करना चाहिए उस सीन में सिंपल सा प्लेस कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो अगर आपको ये हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको आप शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।